डॉक्टर शलप बंसल, रेडियोलोजिस्ट जो 20 वर्षों से हेल्थ केर में एक सुप्रसिद नाम है, जिन्हें देश्व विदेश में क्रॉस सेक्शनल इमेजरिंग करने का अनभव प्राप्त है. और अपने इसी अनभव और एक्सपेटीज के साथ डॉक्टर बंसल लेकर आये हैं एक स्टेट अफ दियार्ट डाइगनोस्टिक सेंटर. पड़ों को मशीनों द्वारा उत्पन अत्यधिक शोर से होने वाले दिक्कतों, जैसे क्लॉस्ट्रफोबिया वो एंग्जाइटी को ध्यान में रखते हुए. हमने एक हाइटेक आउडियो विज्वल, MRI सिस्टम लगाया है. पुलिस को मुखबिर द्वाया सूचना मिले थी कि पड़िक्षिदगर निवासी चीनी वैपाली से लूट करने वाले बदमाश अब पड़िक्षिदगर किठोर मार्ग पर लूट की फ्राप में हैं. जिसके बाद पुलिस वे SOG टीम ने किठो तिराहे पर वहनों की चैकिंग शुरू कर दी थी. इसी दौरान मवाना की तरफ से आ रहा है अपाची वे स्प्लेंडर बाइक सवार चाव लोगों पर पुलिस को शक हुआ. शक्य चलते पुलिस ने बाइक सवारों को रोकने का इशारा भी किया लेकिन यूपकों ने बाइक रोकने के बज़ाए पुलिस पर जान से मानने की नियत से फाइरिंग कर दी. जिसके बाद पुलिस ने भी आत्मरक्षा फाइरिंग की जिसमें मॉटर साइकल सवार अभियुक्त के पैर में गोली लग गई घायल अभियुक्त को तक पश्चात ही अस्पताल में भलती करा दिया गया था बता दें कि रफ्तार अभियुक्त ने अपना नाम तुशार ग्राम नंगला मुखतारपूर का रहने वाला बताया है साथ ही बताया कि वह लूट करने वाले गिरोह का सकरी सदस्य है जो मेरेट में कई जगा लूट की घटनाओं को अंजाम दे चुका है अभी के पास सिक्मंगर केड़ा वे थाना परिशितगर में हुई घटना के संबंध में भी 3,34,000 रूपीय बरामत किये गए है साथ ही एक मोटर साइकल, एक पिस्टल, 32 बार मैं, दो खोखा कारपूर भी बरामत किये गए है अभी के लिए इतना ही हमारी वीडियोज को जादा से जादा लाइक करें, शेर करें, और स्पाइटीव को सब्स्राइब करना न भूले